नमस्कार किसान भाइव यूट्टूब चैनल में आपका भबाव स्वागत है चैनल पहली बढात चैनल चैनल को शक्सराप करने बेटिएफ को लाइक करें किसान भाईयों यह है कच्ची नैपाली सतावर और इसकी कटाई करके इस तरीके से सफाई करी गई है और इस तरीके से आप देख सकते हैं धेल लगा दिया गया है और इधर जो है सतावर बनाई जा रही है इस तरीके से सतावर को बनाया जाता है आप देख सकते हैं सतावर की दुलाई करने के बाद एक जाल में रखा गया है सतावर को और फिर भगोने में आदा भगोना पानी भरने के बाद जाल को भगोने में रख दिया गया है भगोने को रखने के बाद इस ताइगे से उपर से बोरी से डख दिया गया है बोरी से ढखने के बाद उपर से ढखकर रखने के बाद बजन रखा गया है आप वीडियो के मादम से दे सकते हैं तो किसान भाईयो सतावर को कितना उवालना चाहिए इसको जो है पचास से साड़ मिनट तक उवाला जाता है जब ये डेढ़ साल की होती है अगर धाय तीन साल की होती है तो थोड़ा टैम ज़्यादा लग जाता है ये आप दे सकते हैं ये दुली हुई सतावर है उदर और इदर ये दुलाई के लिए तयार है इसकी दुलाई करे जाएगी सतावर की और धुलाई करने के बाद इसको फिर वाला जाएगा ये दे सकते हैं ये दुली हुई है इदर और ये है धुलाई के लिए तयार ये आप दे सकते हैं इस तरीके से सतावर को वाला जाता है आप वीडियो के मादम से देख सकते हैं कर कोई भी किसान भाई को सतावर प्रोसेस के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो हमारा दिये गया नंबर है इस पर कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं उदर देख सकते हैं जो पंजी देख रहे हैं उसी से जो है खापी जाती है और फिर इसको मसला जाता है मोटर के हो जाती है पिर वाला जाता है सतावर को ये दो भगोने में सतावर उबल लई है दे सकते हैं दीमी दीमी लकणिया पजर रही है इसमें और इधर दे सकते हैं इधर छीलने के बाद इस तईके से इसमें ठब में रखी हुई है सतावर और इधर पेटी में है ये दे सकते हैं चीलनी के बाद इस तरीके से होती है सतावर यह दे सकते हैं और इसको अभी चत पर शुखाए जाएगा जब ये बढ़िया करके सूक जाएगी इतमें नमीने रहेगी फिर इसकी विक्री की जाएगी और अभी सतावर का रेट बहुत ही अच्छा चला है आप देख सकते हैं इस तरीके से सतावर की छिलाई करे जाती है ये छिली हुई सतावर है देख सकते हैं वीडियो में अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना न भूलें फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो में ऐसे जानकरी के साथ धन्नवाद